अबिमान इसको सुभाविक हो जाता है थोड़ा सा सुख शरीरिक बल या कोई बाहू बल या कोई सेना का बल हो जाती दर्थी तोल देता है फिर इसका भोग भी इसको भोगना पड़ता है करने का भाव ये प्रमात्मा ने कहा के लाया मेरी सुम्रनी उतार दे। वा teammate फ़र चुट्टी पर एक माला टंगी थी फूदर्सन की और भीम से का भीम ये माला उतार करे चल मा चलता हूं फेर चलेंगे तुमारी बहुरान अब भीमने शओता है माला ने ह Ο आसानी शे उतारन अब प्रमात्मा बोले रहते हुआ नहीं कहता हुआ था मैं बड़ा बलवान हो एक नहीं आ रहुँ था रचा है मरें थे यह मौला नहीं उतरती पहल वानती रहे थे नहीं देख ए मटर मटर रहे हैं जो आजाएं बैठ जाएं और प्रमात्मा नहीं आथ करे था अपने आप अब क्या कहते हैं दर्मदास जी को प्रमात्मा ने कहा कि दर्मदास वह संत नहीं जो चमतकार करें और भाई वह संत भी नहीं जिस्ति चमतकार नहीं हो यानि जैसे इवाब जी अदुकियों आते हो और सुख मिलता है आपकी सत्षी सर्दा सत्षी लगन होगी नाम लेती ही रात मिलनी शुरू हो जैगी आपको और यहां कोई नू ना कहते के भी जात रहनू हो जागा जात रहनू कर देंगे आनी लाब नहीं कर सकते हम ना ऐसे करते कभी तो ऐसे जो कहता है ऐसे करता वो संत नहीं और जिस संत से कोई चमतकार ना हो जो है अद्भूत क्रिस में ना हो ना होन के काम ना हो वो संत नहीं तो प्रमातमा ने कहा था कि धर्म दासिया घणा अंधिरा और बिन पर चेजिव जुम का चेज़ा यदी मैं इनको रहत ना दियू अपनी सक्ती का थोड़ा बोट परदर सन्ना करूं तो ये काल के थे अट्टे कोन्या ये काल के चिपके रहेंगे अपने पास आम है कोन बेटा तो प्रमातमा ने वो छोटा सा एक प्रिच्चे दिया था अपना के भाई हम भी कुछ कर जाएंगे चल तो उनके ने थोड़ा सा विश्वास हुआ मातमा के ये तो चाड़ा है अब क्या हुआ अपने आत्माओ कभीर जी की कैसी वेश भुशाथी सुदर्शन के रूप में जैसे आदी वासी हुआ करते थे पहले लांडी सी दोती गुठना तो थोड़ी सी नीचे था एकी दो रिलांगड टुटे है जुटे शरके बाल छोटे छोटे दाड़ी बड़ी और इसे मेले कुचले से कपड़े जैसे कई दन आये हो गया हो और जो ही वो उन सभामा परवेश वाया जानते तिस कोड़ देवता आठासी अजार जी सीर मंडले सुर बैठे थे तो इनो आपने कपड़ों को मुँ मुलाक है और आसे तले तले नुँ अग यह लाए है डूटिगे यू करेगा है यह न पूरी है उदर से दरोपती से श्री किर्शन जी ने कहा कि दरोपती बैन आप बढ़िया बोजन बढ़ाओ इस संथ से तुमारी यह संपूर्ण होगी अब दरोपती जी ने बहुत ही प्यार से सरदा से बोजन ट्यार किया है क्योंकि बात कती अड़ी पड़ी थी वैसे भी सोभाव होता है गर पे को यह तिथी आ जाता है तो बहन बेटियां परती दिर बनाने वाले बोजन से हटकर बोजन बनाती है और बहुत सावधानी से कहीं समन्ना मक मिरच कम जादाना ओ जा और खाणे वाला तेरे दोड़ा बनाए गये बोजन को कई बिसराcontrolled आदे की तो ओर जाका है तेरी बेजती हो है इसलिए बहुत अच्छा बोजन बनाती है और खाना खाने वाले से इंतजार करती है ये कुछ टिपनी करे या ना करे तो भी ठीक जन्यों के देख नमक थोड़ा से या मेरच गणी है तो बनाने वाड़ी बहन बेटी के आतमा में कष्ट बहुत होता है तो salhaus 270 क्या क्या करते है वो चछे कुछ भी होता किसा भोजन किसी गर पर बन रहा यहूता वो कभी बेस राया नहीं करते नियों करते है विज़ कमाल हो गया बहुत बढ़ी है भोजन बना चैने नमक भी ना हो तो उदर से दरोपती जी ने इस दृष्टी कोन से बड़े सुंदर पकवान बनाए न्यारे खीर, अलुवा, कचोडी, पकोडी, दाड, सबजी, कई परकार की सबजी, मादपूडे, और भाई, बूरा मेंडे, ये खरतर है कि जलेबी, लाड़ू, कचोडी, सब बना रिक और अलग-अलग से एक बहुत बड़ी थाड़ी में थोड़ा-थोड़ा आइटम रखके, और मातमा जी के सामने, खाने के लिए प्रोश दिया, सरव कर दिया, अब मारा जी ने सोचा, हमें उधरन देने के लिए, आम विक्ती के लिए, उसने सोचा कि भई, आज तैयो मन, ये जीब चठोरी कर लेगा, नाना पर करके नहरे-नहरे सुआद लेगा, ये तड़के फिर मांगेगा, कल ने कितने लाँगे, इसने गासफूज खानी आदमी हम, तो उसने क्या किया सत्गुरू ने, अब मैं सुदरसन ही कूँगा, क्यों क्यों सुदरसन का रोल कर रहे थे, अब सुदरसन जी ने क्या किया, उस सारे आइटमा में थोड़ा थोड़ा आइटम उठा गए, अपना अलग से थाड़ी में डाल लिया, और उन सब को कठा कर लिया, दाड़ भी, सबजी भी, लड़ू भी, जिलेभी भी, अलवा भी, कचोडी भी, पूरी भी, सब कठी तो आया, बहुत सुंदर वश्वादिष्ट पदारत है, शत्तिस में जन डाल रखे हैं, और जब उसने सारा ही मिला जिया, तो द्रोपती ने सोचा, अकि यो अच्छा, रहा सूदर का सूदर ही, इसने खाना बिना ता मन मन इतना दोस कर लिया, यो का एकी संख पजाओगा, इ एक मेंट में पता नहीं क्यों क्यों पकवाद कर जाता है, और वो तंतरियमी थे, कि द्रोपती ने अब इमान हो गया, अपने पकवान का, और द्रोपती का अब इमान भी समाप्त करना था, तो ऐसे उन्होंने पांच बार में, जैसे एक गरास बनाया, फिर दूसरा, अब जैसे गरास खाया, तो संख ने एक बार आवाज करी, दूसरा किया, तो दूसरी बार करी, तीसरी बार खाया, तीसरी बार भी आवाज करी, पांचों बार में सारा बोजन खा लिया, तो पांच बार संख बाज कर बंद हो गया, अब पांचों पांड़ों का उत्सा बढ़े लगा बड़ी दया करी आपकी दया से संख बजते गया अब कर्शन जी कहन लगे वाई संख बज गया लेकिन यग पूर्ना वी यो संख तो बहुत देर तक बजना चाहिए था जब यग पूर्न होगी अखंड बजना चाहिए कोई गंटा थे अग अई तो पांच कर्शन जी कहन लगे कोई नी रह रहा भाई ये दो सामने बैठे आना महापुरुष है ये के बाल में इक दिखा है इसके एक बाल के समान भी तीन लोग नहीं है ये इतना सिधी संपन शक्ती संपन महापुरुष है पर भाई कोई गलती आपने त बढ़ी है कर्शन जी ने दुरुपती से पूछा बहन साची बताइए तू जब इस महाराज जी खाना खा रहा था और इसने सारे आइटम इकठे कर लिए तेरे मन में कोई दोस आया था अकाहां जी दोस आय गया दुरुपती ने साची बताइए को मन ने नो बात कहएधी मन मन में तो कर्शन जी कहने लगे यह तेरे मरोड काड़े थे यह तेरे बढ़न सी दाकरें से जो तेरे में बखवाद बढ़े कि थी ना तीस माप पर उसके खाना खाना ते संखना बाद है ने वहले किर्शन जी कहने लगे पैर दोगा पीस के के तने यो बाल में एक सादिक है लाई प्राथ ठागा है वड़ी ऐसी जल लाई और उस बाल में कहती जिसने सुधरसन के यानी प्रमात्मा के वैसे लेकिन वहा वो रोल वो कर रहे थे द्रोपती ने अपने अथा अचन दोए वह मेल दूल युक्त और गाल के लोटे मेर पीन लाईगी अद्धा पीलिया अद्धा श्री किर्शन जी ने कहा के बेन मुझे भी दे दे थुड़ा सा इसे महापुरुष का अचन ना मरत और कब कब मले आद्धा द्रोपती ने पिया आद्धा श्री किर्शन ने और संख अपने आप एकदम बहुत जबर्दस्त आवाज करी और कहते हूं संख की आवाज स्वरग तक गई और उसके कारण बे मौसम में फूल दार पोदे फूलों से लदपद हो गए और फल दार वरक्स फलों से लदपद हो गए बसंद जैसा मौसम बने गया और वो तीन ताप का नास भी उस कबीर प्रमेश्वर जी की करपा से यानि कबीर जी किसे ही हुआ कैते तुम कोन राम का जपटे जापम तात कटे नाती नू तापम बोलो सत्गुर्दी झांट